हमने ये देखना है कि फॉरवर्ड और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स में डिफरेंसेस क्या हैं। हैं दोनों ही एक किस्म के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन एक को हम कहते हैं फॉरवर्ड और दूसरे को कहते हैं फ्यूचर। यानी डील जो है वो फ्यूचर में ही होनी है, आने वाले दिनों में ही होनी है, लेकिन प्राइस आज सेटल करना होती है। तो let's see how what are the differences. Forward contract and future contract. Traded directly between contracting parties, unregulated and private market. यानी कोई भी दो बंदे मिलकर कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको ज़रूरी नहीं है कि ब्रोकर के पास जाए, नहीं, दो बंदे मिलकर तय कर सकते हैं। बेसिकली ये किस्म की गैम्बलिंग ही है। और trading on the stock exchange, on the exchanges, performance is guaranteed through clearing house. जैसे मैंने कहा था ना कि फ्यूचर में तो गारंटी है कि ये क्लियरिंग हाउस के थ्रू सेटल हो जाएगा। Then customize over the contract, यानी आप बंदे के पास जाएं, उससे तय कर लें, मामला तय हो जाएगा। यानी मैं ख़रीदना चाहता हूँ, वो बेचना चाहता है, दोनों एग्री कर लें, तो ये फॉरवर्ड हो गया। स्टैंडर्डाइज अ लॉट, यानी एक लॉट में ही आपको उस कमोडिटी को या उस शेयर्स को आपने ख़रीदना है। ये नहीं है कि कोई ऑड लॉट में जाकर ख़रीद सकते हैं। मसलन अगर बेल है फ़र्ज़ करें साढ़े चार मन की, तो उसमें से ये नहीं कहें कि दो मन हमें दे दें, ऐसे नहीं हो सकता, आपको एक बेल की सौदा करना पड़ेगा। Then no margin money charge hands in the beginning, शुरू में कोई पैसा फॉरवर्ड के केस में खर्च नहीं करना पड़ता, नो कैश आउटफ्लो। लेकिन फ्यूचर के केस में आपको मार्जिन रखना पड़ेगा दोनों पार्टियों को, और ये मार्जिन जो है आपको ब्रोकर के साथ रखना पड़ता है। Margin required to pay to broker. Counter party default risk but manage, यानी दोनों पार्टियों में से कोई भी भाग सकता है, लेकिन इसको मैनेज कर लिया जाता है क्योंकि एक कॉन्ट्रैक्ट है, लॉ एनफोर्सेबल है, तो आप उसके थ्रू उसको एनफोर्स करवा सकते हैं। लेकिन चांसेस are there कि एक पार्टी कहे कि जी मैं नहीं ऑन करता। इस केस में no counter party default risk, क्योंकि आपके दरमियान में ब्रोकर है, वो आपको भागने नहीं देगा। अगर भागेंगे तो उसके पास जो मार्जिन है वो मार्जिन आपको नहीं मिलेगा, तो इसलिए you can not run away, यहाँ तो आपका रिस्क नहीं है। लेस रेगुलेशन है ही नहीं, आप दो पार्टी जाएं बैठें तय कर लें जो भी है। लेकिन ये तो स्टॉक एक्सचेंज या मर्चेंडाइज एक्सचेंज का जो बिज़नेस है, इसमें तय है कि how to go about. ये जो ब्रोकर्स हैं ये लाइसेंस याफ्ता होते हैं, ये बाकायदा हर चीज़ को देख कर फिर आगे चलाते हैं काम को।
अच्छा, हेजिंग इसमें होती है फॉरवर्ड में, और जबकि इधर स्पेकुलेशन है फ्यूचर में। हेजिंग हम बाद में डिस्कस करेंगे, ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टॉपिक है, लेकिन स्पेकुलेशन में तो ये है कि आप फ्यूचर में देख रहे हैं कि प्राइस बढ़ जाएगी, कम हो जाएगी, तो आप उसके हिसाब से एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। प्रॉफिट एक्यूमुलेट, यानी जब तक आप कंक्लूड नहीं करेंगे अपना फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्ट तब तक आपको प्रॉफिट नहीं बनेगा। लेकिन इस केस में रीप्राइसिंग हो सकती है, यानी अगर म्यूचुअली शेयर की प्राइस अप एंड डाउन जा रही है तो आप एडजस्ट करवा सकते हैं, एडजस्ट हो सकता है, क्योंकि दरमियान में एक ब्रोकर है जो आप दोनों को एडजस्ट कर सकता है। लो लिक्विडिटी, इसलिए कि यू नेवर नो कि वो पैसे, वो सौदा हमारा फाइनली तय भी होगा कि नहीं होगा, लेकिन इस केस में तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि होगा। अगर फ़र्ज़ करें फ़र्ज़ करें नहीं भी बाई और सेल होता तो फिर भी सेटलमेंट तो हो जाएगी। तो high liquidity in this case. Thank you very much.